दोस्तों, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि डायबिटीज़ के मरीजों को क्या क्या परहेज करना चाहिए। अक्सर हमारे पास मरीज सवाल पूछते हैं कि परहेज क्या करें, तो आप सब जान लीजिए, डायबिटीज़ के मरीजों के लिए सबसे जो खतरनाक चीज़ जो परहेज करना चाहिए, सबसे मेन है वो है एक होता है पार्शली हाइड्रोजनेटेड ऑयल, यानी ट्रांस फैट। ट्रांस फैट क्या होता है, जैसे कि जो आपको वनस्पति घी आता है, जो पहले डालडा आता था, उस तरह जितने भी जो हाइड्रोजन हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स आते हैं, जो डालडा नाम से या रथ वनस्पति या जो भी वनस्पति नाम से, वो सबसे डेंजरस फैट होते हैं। वो ब्लड में जा कर के आपके गुड कोलेस्ट्रॉल एलडीएल घटा के बैड एलडीएल बढ़ा के हार्ट प्रॉब्लम करते हैं। सिमिलरली आपके घरों पे मिलता होगा अमूल लाइट, न्यूट्री लाइट, उसके अंदर भी पार्शली हाइड्रोजनेटेड ऑयल होता है, उसको सॉलिडिफाई करने के लिए उसको अवॉइड करिए, इससे हार्ट को खतरा होगा। सबसे पहले मेन परहेज ये है। सेकेंड परहेज रिफाइंड ऑयल्स। जितने भी रिफाइंड ऑयल, जैसे कि जो मूफा पूफा ऑयल्स हैं, sunflower oil, safflower oil, soybean oil, cotton seed oil, rice bran oil, इनको अवॉइड करिए। इससे भी देखा गया कि बॉडी में इन्फ्लेमेशन चांस बढ़ता है, जिससे लॉन्ग टर्म में आपका डायबिटीज बढ़ता है, मोटापा बढ़ता है, हार्ट प्रॉब्लम बढ़ती है। फिर सेकंड होता है हमारा जो, जिसको मना करना आपको, ये प्रोसेस फूड, जितने भी जो भी खाना फैक्ट्री में बना है, जो पैक्ड है, वो हार्मफुल है। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीनी, आपको चीनी कम से कम लेना है। वैसे तो जान लो चीनी क्या होता है कि ये ग्लूकोज और फ्रक्टोज बन के मिलके बना होता है। तो चीनी जो अमेरिकन डायबिटीज एसोसिएशन बोला है कि अगर आप डायबिटीज वेल कंट्रोल, वेट भी ठीक है आपका, तो एक औरत जो है, लेडीज फीमेल है, करीब 25 ग्राम चीनी डेली लेती है। एक लेडी मर्द है अप टू 36 ग्राम चीनी, यानी 9 चम्मच डेली लेता है। ऐसा नहीं चीनी बहुत ख़राब है, पर चीनी क्या होता है कि ये सिंपल शुगर है, इसके अंदर फाइबर नहीं, प्रोटीन नहीं, तो बहुत कोई विटामिन नहीं है, प्लस ये फीलिंग भी नहीं होता है। तो जो चीनी जहाँ तक अवॉइड करिए। क्या होता है चीनी दुर्भाग्य देखिए हर खाने में चीनी मिला होता है, तो ऊपर से ऐड कम से कम करिए। और आप डायबिटीज़ वेल कंट्रोल, वेट ठीक है, तो आप अप टू दो चम्मच चीनी चाय में डालते हैं। वैसे तो एडीए आपको बोला कि औरतों को पच्चीस ग्राम, मर्दों को छत्तीस ग्राम अवॉइड अलाउ करता है, नीचे बताएंगे आपको। तो चीनी जहाँ तक अवॉइड करिए, कोशिश करिए दो चम्मच ज़्यादा मत पीजिए। और ऐसा नहीं चीनी बहुत शुगर बढ़ाता है, देखा गया कि चीनी से शुगर जो बढ़ता है उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स करीब 59 है, जबकि आटा चावल आलू का 70 के आसपास है। चीनी शुगर ज़्यादा नहीं बढ़ता है, बट चीनी क्या होता है उसमें फ्रक्टोज होता है जो कि थोड़ा वेट गेन टेंडेंसी लाता है, फिलिंग फिलिंग कम उसके अंदर, इसलिए अवॉइड करना चाहिए। इस तरह जितने भी sugar sweeted cold drink like Pepsi है, कोला है, फ्रूट जूस में चीनी पड़ा हुआ है, एनर्जी ड्रिंक है, इसको आपको अवॉइड करना है। फिर इसके बाद जितने भी कुछ शुगर एडेड सोडा है वो भी अवॉइड करना आपको। प्लस मिठाइयाँ अवॉइड करनी है, उसके अंदर क्या है, मिठाई के अंदर आपके अक्सर ये जो होता कि उसको रिफाइंड कार्ब होता है प्लस फैट ज़्यादा होता है, तो मिठाई चीनी भी होता है, इसलिए ज़्यादा नहीं लेनी आपको। चॉकलेट अवॉइड करनी, आइसक्रीम अवॉइड करना, केक पेस्ट्री अवॉइड करना है। तो आपको मैक्सिमम लिमिट है ना बोला पच्चीस ग्राम औरतों के लिए, और उस लिमिट के अंदर लेते हो आप आप डायबिटीज़ को वेल कंट्रोल ले तो कोई दिक्कत नहीं है। वैसे एक ही आप मिठाई में देखो कि बीस पच्चीस ग्राम चीनी आ जाएगा। एक पेप्सी की बोतल में तीस ग्राम चीनी होता है, हर हंड्रेड एम एल में दस ग्राम चीनी डालते हैं लोग, तो इसलिए आपको कोटा पूरा हो जाएगा। इसलिए इसको अवॉइड कम लेना है, आपको कम लेना है, ऐसे नहीं मना है। डायबिटीज़ पूरी तरह मना कुछ भी नहीं है, सब कुछ आप बैलेंस में ले सकते हैं जब अपना खाना एडजस्ट करके, पर एब्सोल्यूट मना में आपको यही है पार्शियली हाइड्रोजनेटेड ऑयल ये नहीं लेना है। फिर गुड़ कम लेना आपको, गन्ने का रस कम लेना, कम लेना मना नहीं आपको। सिमिलरली आपको जितने भी आप पैक्ड फूड देखे उसमें शुगर लिखा है तो उसको कम लीजिए आप। इस तरह आलू की चीज़ें, आप जो आलू आलू के 110 ग्राम में करीब 15 ग्राम कार्ब होता है, तो 110 ग्राम आलू जो है 25 ग्राम आटा के बराबर कार्ब हो गया। तो आप आलू सब्जी थोड़ा ले सकते, कोई दिक्कत नहीं है, पर बहुत ज़्यादा नहीं लेना आपको। बट आलू चिप्स है, फ्रेंच फ्राई सब अवॉइड करें, क्योंकि ये अक्सर ये सोयाबीन ऑयल में बनते हैं या रिफाइंड ऑयल में बनते हैं, जो कि हार्मफुल होता है। इसे फ्रूट जूस नहीं लेना आपको, एकदम नहीं लेना है, क्योंकि फ्रूट विद फाइबर अच्छा है, fruit juice without fibre dangerous है, क्योंकि हाई फ्रूट जूस के अंदर फ्रक्टोज मात्रा ज़्यादा होती है, जो फैटी लीवर करेगा आपको लॉन्ग टर्म में आपको हार्ट प्रॉब्लम करेगा। मैदा चीज़ें अवॉइड करें, क्योंकि मैदा खाने से शुगर राइज बढ़ता है, प्लस इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ेगा। तो इस तरह बहुत महीन पिसा मार्केट में आटा मिलता है, उसको अवॉइड, ज़्यादा नहीं खाना आपको। आटा से बने हुए जितने भी प्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट जैसे कि डबल ब्रेड, बन, पाव, पास्ता, सेवई, मैगी, चाउमीन कम खाना है, क्योंकि इसके अंदर रिफाइंड ऑयल भी ऐड कर देते हैं। आ, क्या नाम कि हमारा जो ब्रेड होता है रिफाइंड कार्ब होता है, प्लस उसमें प्रिजर्वेटिव डालते हैं, उसमें थोड़ा चीनी डालते हैं, जो कि लॉन्ग टर्म में ये हेल्थ के लिए अच्छा नहीं। Any packed food long term में हार्मफुल है, कभी कभी ले सकते हैं यहाँ पे, बट अक्सर अवॉइड, ज़्यादा नहीं लेना आपको। जितने भी रेडी टू ईट मील होते हैं, इवन ओट मील्स रेडी है, बस गर्म करके खाइए, नुकसान है। मैगी रेडी टू ईट है, नुकसान है, कि उसके अंदर प्रिजर्वेटिव है, उसके अंदर हाईली कुकड है, हाईली प्रोसेस्ड है, प्लस जो कि सब बॉडी में हार्मफुल होते हैं। तो इस तरह सिंपल जितने भी हाई ग्लाइसेमिक फूड्स हैं, like white rice, rice noodle, rice chips, बहुत ज़्यादा मतलब कि उसी बने खूब सारा मतलब कि इडली मान लो वाइट राइस बना है, तो इसे भी अवॉइड करना, ज़्यादा नहीं खाना आपको। आपको राइस लेना है ब्राउन राइस या आपको बासमती राइस या फिर आपको एक सम्मत के राव, सम्मत राव राइस आते हैं, पहाड़ों में मिलते हैं, उसका राइस ले सकते हो आप। प्लस से जो पारबॉइल्ड राइस होते हैं उसना राइस मिलता है पूरब में, वो ले सकते हो आप। अगर आप इडली बनाना तो उसमें अदर चीज़ मिक्स करके बना सकते हो आप। तो इस तरह से आप, क्यों इन सब high glycemic index long run में आपका हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स आपका वेट बढ़ाएगा, इंसुलिन रेजिस्टेंस करके लॉन्ग टर्म में नुकसान करेगा आपको। आपको ज़्यादा क्या खाना, लो ग्लाइसेमिक फूड, जैसे कि हरी सब्जियां, नॉन स्टार्ची वेजिटेबल, सलादें, दालें, ओट्स, मिलेट्स, ज्वार, बाजरा, रागी, ये सब लेना है। दूध दही सही मात्रा में लेना है। लो कार्बोहाइड्रेट फ्रूट्स होते हैं लाइक हमारे स्ट्रॉबेरी, मलबेरी ज़्यादा लेना है। इसके बाद आपको हाई कार्ब फल जैसे केला है, अंगूर है, ये सब मना नहीं है, ज़्यादा नहीं लेना आपको। मतलब 110 ग्राम का, 100 ग्राम का केला का जो फ्लैश होता है एक रोटी बराबर है। इस तरह से आप करीब 120-30 ग्राम अंगूर, 20-25 अंगूर एक रोटी बराबर है, तो ले सकते हो आप, बट बहुत ज़्यादा मात्रा नहीं लेने आपको। ड्राई फ्रूट में छुहारा, किशमिश अवॉइड करना है, इसको इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा होता है। और ध्यान रखिए एक टाइम में कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा नहीं खाना आपको। आपको डाइट का मैक्सिमम कार्बोहाइड्रेट 50% कम होना चाहिए, बेटर 40% लो, 40 से 45% कार्बोहाइड्रेट लो, 20% प्रोटीन लो और करीब 35-40% गुड फैट लो। बार बार मत खाओ। मैंने बोला फल कितना खाना आपको, सारे फल खा सकते हो आप। डेली 2 फल खाना, 2 सर्विंग। बाद एक अलग वीडियो बताएंगे एक सर्विंग कितना होता है। कभी आप ज़्यादा फ्रूट खाना चाहते हो, अपने, अपने रोटी चावल आलू या मिल्क कम करके आप फ्रूट और बढ़ा सकते हो। दूध कितना पीना डेली, आपको आधा लीटर दूध ले सकते हो, लेकिन और ज़्यादा पीना चाहते हो आप अदर कार्ब कम करना पड़ेगा आपको। इसके बाद चीनी बोली दिया मैंने कि 2 चम्मच कोशिश करो, बट एडीए बोलता है 24 ग्राम औरतों के लिए, मर्दों के लिए 36 ग्राम बोलता है। नमक सामान्य मात्रा में बहुत ज़्यादा मत लो। शराब भी ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। शराब जो है उसे अवॉइड करना चाहिए क्योंकि शराब फैटी लीवर और, और नुकसान होता है नॉर्मली, और बहुत एसेंशियल है। तो कभी आप 90 एम एल मैन ले सकता है, औरत 45 एम एल लेती है। तो आई होप इस वीडियो नॉलेज मिला कि डायबिटीज वालों को क्या परहेज करना चाहिए। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें। धन्यवाद।